इस खुबसूरत केक गार्नीशिंग से आप अपने केक को और भी ज्यादा ब्यूटिफुल बना सकते हो नमस्कार दोस्तों धर्मिस किचन में आपका स्वागत है आज हम बहुत ही आसान निदी से चोकलेट गार्नीशिंग की रेसिपी देखेंगे जिसका हम केक डेकोरेशन या फिर कोई भी डेजर को डेकोरेट करने के लिए यूज कर सकते हैं केक गार्नीशिंग के लिए यूज होने वाला मटिरियल कहां से मिलता है इसकी प्राइस क्या होती है ये सब भी आज हम इस वीडियो में देखेंगे तो वीडियो को ध्यान से देखेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बनाना बहुत ही आसान वीदी से चोकलेट गार्निशिंग यह है OHP शीट अगर आपको चोकलेट गार्निशिंग में शाइनिंग चाहिए तो यह OHP शीट आपके पास होनी चाहिए यह आपको कोई भी स्टेशनरी शोप में आसानी से मिल जाएगी या फिर आप ओनलाइन भी सर्च कर सकते हो मैंने 250 में यह 50 पिसिस का पूरा पेक लिया था आप चाहिए तो बटर पेपर भी यूज कर सकते हो लेकिन बटर पेपर से चोकलेट गार्निशिंग में इतनी शाइनिंग नहीं आएगी अब हम डाग चोकलेट को मेल्ट करेंगे या मैंने 3-4 गलास जितना पानी गर्म करने के लिए रखा है उसी के उपर डाग चोकलेट वाला बाउल रखेंगे डाग चोकलेट मैंने 80 ग्राम ली है जो की एक शीट के लिए काफी है चोकलेट को लगातार चलाते हुए मेल्ट करेंगे यहां आप देख सकते हो कि चोकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है जिसे गेज से उतार लेंगे और रूम टेंपरेचर पर आने तक थंडा कर लेंगे मैं जितनी बार आपको चोकलेट गार्निशिंग दिखाऊंगी सब में हम इसी तरह से डबल बोईलर मेथर से ही चोकलेट को मेल्ट करेंगे आप चाये तो माइक्रोवेव भी कर सकते हो थंडा होने के बाद मेल्ट की हुई चोकलेट को OHP शीट पर स्प्रेड करेंगे OHP शीट को आप 2-3 बार रियूज कर सकते हो ये वाली शीट में रियूज कर रही हूँ चोकलेट अच्छे से स्प्रेड करेंगे थोड़ी सी चोकलेट बाहर निकलेगी लेकिन कोई बात नहीं इसे भी फीर से यूज कर सकते हो अब इसे इस तरह से आगे पीछे करेंगे तो चोकलेट इवनली स्प्रेड हो जाएगी अब इस शीट को उठा कर साइड में रखेंगे और सेट होने के लिए आप चाहे तो एक मिनिट के लिए फ्रीज में रख सकते हो या फिर ऐसे ही बाहर 15 से 20 मिनिट के लिए रख सकते हो तो चोकलेट सेट हो जाएगी मैंने एक मिनिट के लिए फ्रीज में रखा था जिसे बाहर निकल लिया है अब मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से cuts लगा देंगे cuts को दो बार repeat करेंगे क्योंकि lines अगर merge हो गई तो चोकलेट curls अच्छे से निकलेंगे नहीं अब इसे इस तरह से round shape पर roll करेंगे आप इसकी जगह पर बेलन या किसी bottle का use कर सकते हो अब इस तरह से roll करने के बाद rubber band लगा देंगे अब इसे 15 मिनिट के लिए freeze में रखना होगा 15 मिनिट के बाद मैंने freeze से निकाल लिया है rubber band हटा देंगे और चोकलेट curls निकाल लेंगे एक दो चोकलेट curls तूटेंगे भी लेकिन तूटे हुए curls को आप फिर से melt करके use कर सकते हो आप देख सकते हो कि हमारे चोकलेट curls कितने अच्छे और shiny बने है अब समान वीदी से 3 टेबल स्पून वाइट चोकलेट को भी melt करेंगे अब इसमें एक पिंच फूट कलर एड़ करेंगे ये स्पेशिल चोकलेट में एड़ करने वाला फूट कलर है इस तरह का कलर आपको बेकिंग माटिरियल मिलता हो ऐसी शोप में से मिल जाएगा दोस्तो जब भी चोकलेट गार्निशिंग के लिए कोई भी शेप बनाना हो तब बहुत टाइम से पड़ी हुई चोकलेट को यूज ना करें चोकलेट गार्निशिंग के लिए हमेशा फ्रेश पेक वाली चोकलेट ही यूज कीजिए यहां मैंने बहुत टाइम से पड़ी हुई चोकलेट मेल्ट की है इससे जब हम चोकलेट गार्निशिंग बनाएंगे तो वो इतने शाइनी नहीं बनेंगे दिखाना ज़रूरी है नहीं तो आप ही पुछेंगे कि हमारी गार्निशिंग इतनी अच्छी क्यों नहीं बनी इस मेल्टेट चोकलेट जब रूम टेंपरेचर पर आ जाए तब इस तरह से OHP शीट पर स्प्रेड करेंगे आप चाहे तो पाइपिंग बेग में भर कर भी डिजाइन कर सकते हो अब इसे 10 मिनिट के लिए सेट होने के लिए रखेंगे आप चाहे तो इसे 1 मिनिट के लिए फ्रीज में भी रख सकते हो और तब तक मैंने यहाँ बटर पेपर लिया है जो रेक्टेंगल शेप का है और पेपर को इस तरह से हाथ से दबा देंगे जिससे बटर पेपर में बहुत सारी रिंकल आ जाएगी इसमें हम बाद में चोकलेट स्प्रेड करेंगे पहले हमने जो शीट में डिजाइन बनाई थी उसी के उपर मेल्टेड डार्क चोकलेट स्प्रेड करेंगे चोकलेट स्प्रेड करते वक्त ध्यान रखे दोस्तों की लेयर थोड़ा सा थीक होना चाहिए बहुत ही पतला लेयर होगा तो गार्निशिंग अच्छी नहीं बनेगी तो यहां हमने दोनों शीट पर डार्क चोकलेट स्प्रेड कर ली है अब दोनों को उठा कर साइड में रखेंगे मैं इसे भी एक मिनित के लिए फ्रीज में रखूँगी अब हमने जो बटर पेपर बनाया था उसी के उपर डाख चुकलिट स्प्रेट करेंगे इसे भी एक मिनिट के लिए फ्रीज में रखना होगा यहां मैंने पहले वाली शीट फ्रीज से निकाल ली है जिस पर इस तरह से कट्स लगा देंगे अब हम इसे भी इस तरह से राउन शेप पर रोल करेंगे लेकिन जब भी हम इसे राउन चीज पर रोल करेंगे तब ध्यान रखेंगे कि चोकलेट हाड नहीं होनी चाहिए नईतो रोल करते वक्त ही चोकलेट टूटने लगेगी रबर बेंड लगा देंगे अब इसे भी हमें 15 मिनिट के लिए फ्रीज में रखना होगा चोकलेट सेट हो गई है कि नहीं ये देखने के लिए आप हाथ लगा कर चेक कर सकते हो जो उंगली में चिपक नहीं रही है लेकिन ये इतनी हाड भी नहीं है मतलब हमें चोकलेट को सेमि सेट करना होगा इस शीट में हम इस तरह से कट्स लगा देंगे मुझे इसमें स्क्वेर चाहिए इसलिए मैंने यहां 12 समान पीसिस कट किये हैं आपको जितने छोटे या बड़े पीसिस चाहिए आप उसी के हिसाब से कट्स लगा सकते हो इसे भी 15 मिनिट के लिए फ्रीज में रखा था और फ्रीज से निकालने के बाद शीट को अलग कर लेंगे आप देख सकते हो कि स्क्वेर बहुत ही अच्छे बने हैं लेकिन पूरानी चोकलेट यूज की थी तो इतनी शाइनिंग नहीं आई लेकिन कोई बात नहीं हमारी डीजाइन तो अच्छी बनी और इसी बहाने हमारी चोकलेट भी यूज हो गई इसी तरह से आप कोई भी शेड में अलग-अलग चोकलेट स्क्वेर चोकलेट कर्ल्स बना सकते हो बटर पेपर वाली चोकलेट भी सेट हो गई है इसमें भी साइड्स निकाल देंगे ताकि हमें परफेट स्क्वेर मिले 15 मिनिट इससे भी मैंने फ्रीज में रखा था और फ्रीज में से निकालने के बाद बटर पेपर हटा देंगे यहां भी आपको ध्यान रखना होगा कि जब बटर पेपर पर चोकलेट स्प्रेट करेंगे तब लेयर थुड़ा सा थीक रखना होगा मैंने चोकलेट का लेयर काफी पतला स्प्रेट किया था तो निकालते वक्त काफी सारे स्क्वेर तूट रहे थे लेकिन आप देख सकते हो कि बटर पेपर में जो रिंकल्स आये थे उसी से हमारे चोकलेट स्क्वेर में डिजाइन भी बहुत ही अच्छी आई है और शेड्स भी अच्छे निकले है या मैंने गोल्डन कलर लिया है इसमें भी आपको गोल्डन के अलावा कोपर सिल्वर शेड्ड भी मिल जाएगा ये भी आपको बेकिंग माटिरियल मिलता हो एशी शोक में से मिल जाएगा जिसकी एक बोतल की प्राइज 100 से लेकर 150 तक मिल जाएगी ये गोल्डन कलर भी खाने वाला कलर ही होता है तो आप इसे बटर या तेल में मिक्स करकर भी स्प्रेड कर सकते हो या फिर इस तरह से ड्राई कलर भी स्प्रेड कर सकते हो आप चाहे तो brush का use भी कर सकते हो आप देख सकते हो कि golden color spread करने से हमारे square कितने अच्छे बने है दोस्तो जो बाते मैंने आपको बताई है उसी को ध्यान में रखकर अगर आप चोकलेट गार्निशिंग बनाओगे तो आपके चोकलेट गार्निशिंग भी बहुत ही अच्छे बनेंगे वीडियो को like, comment और share करना ना भूले मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ